हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे welcome है। आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ugc net Urdu से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनके आंसर्स। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे Telegram channel का लिंक मिल जाएगा, वहां से सीधे आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की एक अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। आज की क्लास में हमारा पहला क्वेश्चन है, इनमें से किताब तरक्की पसंद अदब के खालिक कौन है? ऑप्शन आपके पास में एहतशाम हुसैन, मोहम्मद हसन, अली सरदार जाफरी और मुमताज़ हुसैन। आपको बताना है इस किताब के खालिक कौन हैं। I hope आप सब लोगों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर मालूम कर लिया होगा। इस सवाल का सही जवाब क्या होगा वो मैं आपको बता देता हूं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा अली सरदार जाफरी। यानी तरक्की पसंद अदब के खालिक कौन हैं? अली सरदार जाफरी। अली सरदार जाफरी से रिलेटेड और भी कई सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, जैसे कि आपकी कई सारे शेरी मजमुए हैं, उनमें एक मजमुआ है परवाज़। तो परवाज़ एग्जाम में पूछा गया है किसका शेरी मजमुआ है, नोट कर सकते हैं, अली सरदार जाफरी का है। इसी के साथ साथ में नई दुनिया को सलाम, नई दुनिया को सलाम, ये भी जो है अली सरदार जाफरी का शेरी मजमुआ एग्जाम में पूछा जा चुका है। एक और भी एग्जाम में पूछा गया वो है खून की लकीर, नोट कर लीजिएगा, खून की लकीर। तीनों नाम मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, परवाज, नई दुनिया को सलाम, खून की लकीर, ये किसके शेरी मजमुए हैं? तो जवाब हो जाएगा आपका अली सरदार जाफरी। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, किताब तनकीदी अफकार के मुसन्निफ कौन हैं? किताब तनकीदी अफकार के मुसन्निफ कौन हैं? ऑप्शन आपके पास में है गोपी चंद नारंग, शमसुर रहमान फारूकी, एहतशाम हुसैन, आल अहमद सुरूर। आप मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? तो मैं आपको बता देता हूं इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा शमसुर रहमान फारूकी। सही जवाब क्या हो जाएगा? शमसुर रहमान फारूकी। शमसुर रहमान फारूकी की बहुत सारी अहम तसानीफ हैं, उनमें चंद ये हैं जो एग्जाम में बहुत बार पूछी जाती हैं, जैसे शेर शोर अंगेज़, बहुत महत्वपूर्ण, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है ये शेर शोर अंगेज़। ये किसकी किताब है आपको याद रखना है, शमसुर रहमान फारूकी। इसी के साथ साथ में लफ्ज़ व माना, ये एग्जाम में क्वेश्चन आ भी चुका है, हमने डिस्कस भी किया है। लफ्ज़ व माना किसकी तसनीफ है? शमसुर रहमान फारूकी की। तीसरी जो किताब आपको ध्यान रखनी है वो है अफसाने की हिमायत में। अफसाने की हिमायत में, ये किताब भी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। ये तीनों ही किताबें शमसुर रहमान की इंपॉर्टेंट है और जो क्वेश्चन में किताब पूछी गई वो भी इंपॉर्टेंट है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, दिल्ली से लखनऊ आने वाले शायरों के नाम हैं ज़ौक़ व मोमिन, क्या ये सही होगा? मीर व सौदा, क्या ये सही होंगे? दर्द व दाग, गालिब और मोमिन। आपको बताना कि इनमें से कौन सा जुमरा है वो जो सही है।
आई होप आप सब लोगों ने इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर पता कर लिया होगा। अब मैं आपको बता देता हूँ इस सवाल का सही जवाब क्या होगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा मीर व सौदा। मार्क कर लीजिएगा, मीर व सौदा। दिल्ली से लखनऊ आने वाले शायरों के नाम हैं मीर व सौदा। मीर तकी मीर की पैदाइश कब हुई इसे भी नोट कर लीजिएगा, 1722 23, और पैदाइश कहाँ पे हुई है? आगरा में, इसे नोट कर लीजिएगा। इंतकाल कब हुआ इसे भी नोट कर लीजिएगा, 1810 ईस्वी में कहाँ पे हुआ है? लखनऊ में, ठीक है। और बात कर लेते हैं मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा की पैदाइश कब हुई है, तो आपकी पैदाइश हुई है 1712 ईस्वी में, कहाँ पे हुई है? दिल्ली में। और आपका इंतकाल कब हुआ है, कहाँ हुआ है? 1781 ईस्वी में, कहाँ पे हुआ है? लखनऊ में, नोट कर लीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, शायरी में उल्वियत का नजरिया पेश करने वाले मगरबी नक़ाद हैं अफलातून, अरस्तु, लॉनजाइनस, होरेस। आप मुझे बताएंगे इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। आई थिंक आप सब लोगों ने इस क्वेश्चन का सही जवाब पता कर लिया होगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा लॉनजाइनस, यानी तीसरा ऑप्शन। अब इनकी किताब भी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी अलग से एग्जाम में पूछी जा चुकी है, उल्वियत के बारे में। किताब का नाम क्या है? उल्वियत के बारे में। आपसे पूछा गया है कि उल्वियत के बारे में किसकी किताब है, इसके मुसन्निफ कौन है, तो नोट कर लीजिएगा, मुसन्निफ हो जाएंगे लॉनजाइनस। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, नॉवेल बस्ती और खुदा के बस्ती के मुसन्निफ कौन है? ऑप्शन आपके पास में दिए गए हैं असमत चुगताई, कुर्रतुल हैदर, इंतज़ार हुसैन, शौकत सिद्दीकी, कृष्णचंद्र, असमत चुगताई, जमीला हाशमी, जिलानी बानो। आपको बताना है कि सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, कौन सा जुमरा है जो कि सही हो जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी बस्ती जो है ये इंतज़ार हुसैन का नॉवेल है और खुदा की बस्ती ये शौकत सिद्दीकी का नॉवेल है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, ज़मानी तरतीब के एतबार से निशानदेही कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक चीज़ को ध्यान से आपको सुनने की ज़रूरत है। यहाँ पे चार उर्दू के अहम शख्सियात के नाम दिए गए हैं और उन्हें ज़मानी तरतीब के हिसाब से आपको मुरतब करना है और आपको बताना है इनमें से कौन सा ज़ुमरा जो है वो सही है। पहले में सौदा है, गालिब है, नासिख और इंशा है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कई तरीके हो सकते हैं। एक तरीका जो मैं आपको बता रहा हूँ वो ये कि आप गेस कीजिए कि किसका ज़माना पहले हो सकता है, किसका ज़माना बाद में हो सकता है। अगर एग्जैक्ट डेट आपको नहीं पता है तब भी, और एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करने की कोशिश करें। जैसे पहले में आपने देखा सौदा और गालिब, सौदा और गालिब, सौदा को पहले दिया है और गालिब को बाद में दिया है, ठीक है। नासिख उसके बाद में है, उसके बाद में इंशा है, नासिख उसके बाद में है, उसके बाद में इंशा है। तो ये मुझे गेस लग रहा है कि गालिब जो है, गालिब जो है ये इंशा के बाद में है, नासिख के बाद में। अगर नासिख से ज़रा सा डाउट भी हो रहा है तो आपको याद रखना है कि इनके बाद में है, तो यानी हमारा जो पहला ऑप्शन है ये नहीं हो सकता।
दूसरे में आप देख रहे हैं कि गालिब को पहले में दे दिया है, तो ये भी जवाब नहीं हो सकता है। तीसरे को हम कंसीडर कर लेंगे कि सौदा दिया है, इंशा दिया है, नासिख दिया है, गालिब दिया, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। चौथे को भी रीड कर लेते हैं। इसमें देखिए नासिख दिया है, इंशा दिया है, सौदा दिया है। अब सौदा को बाद में दिया है तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता है। तो इस तरह से हमारा सही जवाब हो जाएगा तीसरा। हमने किसी के सन के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की कोशिश नहीं की, फिर भी हमें सही जवाब मिल गया है। अब हम बात कर लेते हैं इन सब की पैदाइश कब हुई और इंतकाल कब हुआ इनका। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा के, जिनका भी मैंने पीछे बताया भी आपको। आपकी पैदाइश हुई है सत्रह सौ बारह ईस्वी में और इंतकाल हुआ है सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। इंशा की आप नोट कर लीजिएगा, मैंने पीछे बताया नहीं है। इंशा की पैदाइश है सत्रह सौ बावन ईस्वी में, नोट कर लीजिएगा। इंशा की पैदाइश है सत्रह सौ बावन ईस्वी में और इंतकाल हुआ है अठारह सौ सत्रह ईस्वी में। इंतकाल कब हुआ है? अठारह सौ सत्रह ईस्वी में, नोट कर लीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं नासिक की पैदाइश कब हुई है, तो नासिक का भी नोट कर लीजिएगा। सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में आपकी पैदाइश है और इंतकाल हुआ है अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में, नोट कर लीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं गालिब की पैदाइश कब हुई है, तो गालिब की पैदाइश है सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में और इंतकाल हुआ है अठारह सौ उनहत्तर में, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। तो I hope आपके क्वेश्चन क्लियर हो चुका होगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने मीरा जी और नून मीम राशिद का ताल्लुक है तरक्की पसंदी से है, जदीदियत से है, माबाद जदीदियत से है, हल्के अरबाब ज़ौक़ से है। आपको बताना इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा, यानी हल्के अरबाब ज़ौक़ से आप दोनों का ताल्लुक है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, हल्के अरबाब ज़ौक़ का अव्वलीन नाम क्या था? तो नोट कर लीजिएगा, अव्वलीन नाम था बज़्म, नोट कर लेंगे, बज़्म अफसाना गवैया, ये अव्वलीन नाम था, नोट कर। बाद में नाम इसका हो गया था हल्के अरबाब ज़ौक़। शुरुआती नाम क्या था? बज़्म अफसाना गवैया, नोट कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, कैदोबंद की सौबतें उठाने वाले शायर हैं फैज़ व हसरत, क्या ये सही होगा? राशिद व मीरा जी, असगर व जिगर, मजाज व जानिसार अख्तर। तो आप मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फैज़ व हसरत। फैज़ ने भी कैदोबंद की सोबतें उठाई हैं रावलपिंडी एक्सप्रेस, रावलपिंडी साजिश में, और हसरत ने जंग आज़ादी के दौरान भी कई बार कैदोबंद की सोबतें उठाई हैं। तो इस लिहाज से सही आंसर हमारा हो जाएगा फैज़ व हसरत। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने कई चाँद थे सरे आसमां है, आपको बताना है क्या है? तवील अफसाना है, दास्तान है, ज़ख़ीम नॉवल है, सफ़रनामा है। तो आप मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा एक ज़ख़ीम नॉवल है।
कई चाँद थे सरे आसमां क्या है, एक ज़ख़ीम नावल है। अब ये किसका नावल है इसे भी नोट कर लीजिएगा। ये किसका नावल है? शमसुर रहमान फारूकी। किसका नावल है? नाम लिख लीजिएगा, शमसुर रहमान फारूकी। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। एलियट की एक नज्म के तर्जुमे को सरनामे के तौर पर जिस नावल में शामिल किया गया है उसका नाम है उदास नस्लें, आग का दरिया, टेढ़ी लकीर, खुदा की बस्ती। आप मुझे बताइएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, मैं आपको बता देता हूं, आग का दरिया। आग का दरिया किसका नॉवेल है पहले इसे नोट कर लीजिएगा। तो आग का दरिया किसका नॉवेल है? कुर्रतुलैन हैदर का नॉवेल है। आग का दरिया किसका नॉवेल है? कुर्रतुलैन हैदर का। अब इस नॉवेल की जो स्टार्टिंग हुई है, एलियट की जिस नज्म से स्टार्टिंग हुई है वो नज्म कौन सी, उसका नाम लिख लेंगे। उसका नाम है the waste land. नाम लिख लीजिएगा the waste land. उस नज्म का नाम है the waste land, उस पोएम का नाम है। अब यहाँ पे और भी ऑप्शन है, उदास नस्लें किसका नॉवेल है? अब्दुल्ला हुसैन का। टेढ़ी लकीर किसका नॉवेल है? इस्मत चुगताई का। खुदा की बस्ती किसका नॉवेल है? शौकत सिद्दीकी का। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इनमें किस अदीब ने सफरनामा नहीं लिखा है? इस तरह के क्वेश्चंस को आपको केयरफुली रीड करने की जरूरत है। इंतजार हुसैन, एहतशाम हुसैन, इब्न इंशा, शमसुर रहमान फारूकी। आप मुझे बताएंगे इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। I hope आप सब लोगों ने आंसर कर लिया है, तो मैं बता देता हूं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा शमसुर रहमान फारूकी। अब यहाँ पे नाम दिया गया इंतजार हुसैन, यानी इनका सफरनामा है। एहतशाम हुसैन का भी सफरनामा है, इब्न इंशा का भी सफरनामा है। तो इनके सफरनामे कौन से, इसे भी आप नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। इंतजार हुसैन के सफरनामे का नाम है ज़मीन और फलक और उन्नीस सौ सत्तासी। नाम लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। ज़मीन और फलक, फलक और उन्नीस सौ सत्तासी। एहतशाम हुसैन के सफरनामे का नाम क्या है, इसे भी नोट कर लीजिएगा, साहिल व समंदर। इब्न इंशा के सफरनामे का नाम क्या है, नोट कर लीजिएगा, इब्न बतूता के ताक़ुब में, निसाब में भी शामिल है, इब्न बतूता के ताक़ुब में, नाम लिख लीजिएगा, इब्न बतूता के ताक़ुब में। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शायरी को मखरबी अखलाक करार देने वाला फ़लसफ़ी कौन है? अरस्तु, अफलातून, सुकरात, फिथागोरस। आप मुझे बताएंगे इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो मैं बता देता हूँ सीधे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। जवाब हो जाएगा अफलातून। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, इनमें से अदीबों के किस दस्ते ने इकबाल की बाकायदा तफ़हीम व ताबीर की है? ऑप्शन आपके पास में है उसलूब अहमद अंसारी, खलीफा अब्दुल हकूम, अब्दुल हकीम, खलीफा अब्दुल हकीम। ये पहला ऑप्शन है, दूसरा भी है, तीसरा भी है, चौथा भी है। आपको सारे ऑप्शन रीड करने और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है।
तो मैं बता देता हूँ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, यानी पहला ऑप्शन जो है उसलूब अहमद अंसारी और खलीफा अब्दुल हकीम ने इकबाल की बाकायदा तफ़हीम व ताबीर की है। अब इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन आप सबके लिए आप बताएंगे इसका जवाब क्या हो जाएगा। आपको बताना इकबाल का ज़हनी इर्तिक़ा, इकबाल का ज़हनी इर्तिक़ा, इकबाल का ज़हनी इर्तिक़ा ये किसकी किताब है। दूसरा आपको बताना है फ़िक्र इकबाल, फ़िक्र इकबाल किसकी किताब है। पहला आपको बताना है इकबाल का ज़हनी इर्तिक़ा किसकी किताब है, दूसरा बताना है फ़िक्र इकबाल किसकी किताब है। अब मैं आपको बता देता हूँ इकबाल का ज़हनी इर्तिक़ा ये किसकी किताब है, तो ये किताब है उसलूब अहमद अंसारी की, और फ़िक्र इकबाल किताब है ये खलीफा अब्दुल हकीम की। नोट कर लीजिएगा, इकबाल का ज़हनी इर्तिक़ा, उसलूब अहमद अंसारी, फ़िक्र इकबाल, खलीफा अब्दुल हकीम। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शेख गुलाम हमदानी के शायर का असल असल नाम है आबरू का है, फ़ैज़ का है, मीर का है, मुसहफ़ी का है। तो आप मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा मुसहफ़ी। शेख गुलाम हमदानी किसका असल नाम है? मुसहफ़ी का असल नाम है। मुसहफ़ी के तज़किरे बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे जाते, जैसे अक़द सुरैया, मुसहफ़ी का एक तज़किरा है अक़द सुरैया, एग्जाम में पूछा गया है कि अक़द सुरैया किसका तज़किरा है। ऐसे ही आपके एक तज़किरे का और नाम है रियाजुल फ़ुसहा। क्या नाम बताया हमने? रियाजुल फ़ुसहा। आपके एक तज़किरे का और भी नाम है, उसे भी नोट कर लीजिएगा, तज़किरे हिंदी। नोट कर लीजिएगा तज़किरे हिंदी। तो ये तीनों ही मुसहफ़ी के तज़किरे हैं, आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे जा सकते हैं आपसे। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, मोहम्मद हसन ने ड्रामा ज़हाक किस तनाजुर में लिखा है? औरंगजेब और उसके भाइयों की रसाकशी, आहत बंगाल, सवान गालिब, इमरजेंसी। आप मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा इमरजेंसी, इमरजेंसी 1975। अब यहाँ पे एक चीज आप नोट कर लीजिएगा, ये ज़हाक जो ड्रामा है ये कितने मनाजिर पर मुश्तमिल है, तो नोट कर लेंगे ये छह मनाजिर पर मुश्तमिल है। मोहम्मद हसन का ड्रामा ज़हाक कितने मनाजिर पर मुश्तमिल है? छह मनाजिर पर मुश्तमिल है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस शायर ने अपने कलाम को खवास पसंद करार दिया था? गालिब, इंशा, नासिख, मीर तकी मीर। आप मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मीर तकी मीर। नोट कर लीजिएगा, मीर तकी मीर। मीर तकी मीर का एक बहुत ही अहम तज़किरा है निकात शुअरा, उर्दू शायरों का पहला तज़किरा है। अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। बयानिया शायरी के मेराज किस सिन्फ को कहा जाता है? गज़ल को, मसनवी को, कसीदा को, मरसिया को। आप मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मसनवी। नोट कर लीजिएगा, मसनवी को बयानिया शायरी के मेराज कहा जाता है।
अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। नॉवेल आग का दरिया किस सन में शाये हुआ? इंपॉर्टेंट, पीछे हमने बताया भी इसको, 1949, 1957, 1959, 1962। आप मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा 1959, यानी नॉवल आग का दरिया किस सन में शाये हुआ? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। किसका है? कुर्रतुल हैदर का शाहकार नॉवल है। अब हम बढ़ते हैं ना इस क्वेश्चन की तरफ। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, मुआफिक हुक्म हुजूर के मैंने भी उसी मुहावरे में लिखना शुरू किया जैसे कोई बातें करता है, ये कौल किसका है? मिर्ज़ा गालिब का, गुलाम गौस बेखबर, मीर अमन, रजब अली बेग सुरूर। आप मुझे बताएंगे इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मीर अमन, यानी तीसरा ऑप्शन। नोट कर लीजिएगा, तीसरा ऑप्शन। ये कौल किसका है? मीर अमन देहलवी का है। मीर अमन देहलवी की दास्तान कौन सी जो यूजीसी नेट के निसाब में शामिल है, वो है बाग़ बहार। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। एक रोशन दिमाग था न रहा, शहर में एक चिराग था न रहा, गालिब की वफात पर यह शेर किसने कहा? शिबली ने कहा, शयुफ्ता ने कहा, हाली ने कहा, मोमिन ने कहा। आप मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा हाली। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने यह शेर कहा था। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने यह शेर कहा था, नोट कर लीजिएगा। अल्ताफ हुसैन हाली की बहुत सारी तसानीफ है जिनमें यादगार गालिब, हयात जावेद, हयात सादी, मुकदमा शेर व शायरी, ये बहुत अहम तसानीफ हैं जो कई बार एग्जाम में या इनसे रिलेटेड थोड़ा डीप क्वेश्चन, गहरे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको हमारे हमारी ये कोशिश अच्छी लग रही है, चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो रही हैं, जो क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं वो आप सबके एग्जाम में कहीं ना कहीं ज़रूर हेल्प करेंगे। और उसका रीज़न भी यही है कि इसके पीछे एक रिसर्च वर्क होता है और हम कोशिश करते हैं न सिर्फ आपको क्वेश्चन के आंसर बतलाए जाएं बल्कि उसके साथ साथ में अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपके साथ में शेयर कर दिए जाएं। आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं। Thank you so much for watching this video.